रवीश कुमार जी के NDTV से इस्तीफा देने के बाद दोस्तों लगातार NDTV से इस्तीफों का दौर जारी है। जी हाँ, एक सिलसिला शुरू हो गया है। लगातार बड़ी पोस्ट पर जितने भी बैठे लोग हैं वो NDTV से इस्तीफा देना शुरू कर चुके हैं। और अब किसने इस्तीफा दिया है, किसका इस्तीफा अब चौंका गया है, ये इस खबर में हम आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, NDTV से इस्तीफा देने के बाद रवीश कुमार जी लगातार सुर्खियों में आए हैं। पहले भी थे लगातार सुर्खियों में, लेकिन जब से उन्होंने NDTV से इस्तीफा दिया है तब से वो ज़्यादा सुर्खियों में है। लेकिन उनके NDTV से इस्तीफा देने के बाद जो नया सिलसिला शुरू हुआ है वो कहीं ना कहीं NDTV के लिए एक धक्का देने वाला विषय है, क्योंकि लगातार वो लोग NDTV छोड़ रहे हैं जो कि काफ़ी सालों से NDTV में पहली बात तो अपने पद पर विराजमान थे, साथ ही काफ़ी समय से वो NDTV के साथ जुड़े हुए थे और अब उनका अचानक से इस्तीफा देना ये NDTV ग्रुप के लिए, जो कि अभी नया NDTV ग्रुप बना है दोस्तों, उसके लिए धक्का देने वाला होगा। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर न्यूज लॉन्ड्री की खबर मैं आपको दिखा रही हूं। इस खबर के मुताबिक NDTV से रवीश कुमार, राधिका रॉय, प्रणय रॉय पहले इस्तीफा दे चुके हैं और उसके बाद से एक चेन सी स्टार्ट हो गई है कि पहले राधिका रॉय, प्रणय रॉय ने इस्तीफा दिया, उसके बाद रवीश कुमार जी ने इस्तीफा दिया और उसके बाद अब लगातार जो भी चैनल संभाल रहे थे उन लोगों ने चैनल को छोड़ना शुरू कर दिया, जो कि अभी तक NDTV का एक तरीके से आधार रहे हैं, स्तंभ रहे हैं। दोस्तों, अब किसने NDTV छोड़ा है वो आपको बता देते हैं। अडानी ग्रुप NDTV का अधिग्रहण कर चुका है और इसके एक महीने बाद NDTV group president Suparna Singh समेत दो बड़े पद पर बैठे लोगों ने दोस्तों इस्तीफा दे दिया है। जहां सुपर्णा सिंह NDTV ग्रुप की प्रेसिडेंट रही हैं, काफी समय से इस NDTV ग्रुप से वो जुड़ी रही हैं। आप समझ सकते हैं कि रवीश कुमार जी का NDTV के साथ जो रिश्ता रहा है वो कितना ज़्यादा पुराना रहा है। साथ ही अगर बात करेंगे प्रणय रॉय और राधिका रॉय की दोस्तों, तो उनका भी जो कार्यकाल रहा है वो बहुत लंबा, बहुत बड़ा रहा है। ऐसे ही इसीलिए अब जितने भी लोग छोड़ रहे हैं वो उन उस समय के लोग छोड़ रहे हैं जो कि राधिका रॉय, प्रणय रॉय के समय के लोग थे, या फिर जो रवीश कुमार जी के रहते NDTV में पद पदासीन थे, उन लोगों ने NDTV को अब टाटा बाय बाय कहना शुरू कर दिया है। वो क्यों शुरू किया है इस बात को शायद आप लोग समझ रहे होंगे। अडानी ग्रुप ने जब से NDTV का अधिग्रहण किया है दोस्तों, तभी से NDTV पर से एक लोकप्रियता का विश्वास उठना जो है वो शुरू हो गया है। पहले जिस तरह से NDTV को कहा जाता था कि NDTV एकमात्र मेन स्ट्रीम मीडिया में एक ऐसा चैनल बचा है जो पूरी तरीके से सरकार से सवाल पूछना जानता है, सरकार की आलोचना करना जानता है, और शायद इसीलिए तमाम खबरें भी आई कि NDTV को गवर्नमेंट की तरफ से एड्स का सपोर्ट नहीं मिलता दोस्तों, क्योंकि NDTV लगातार सरकार से सवाल पूछना जानता है। अभी भी हो सकता है कि थोड़े समय तक ये जो कारवां है ये चलता रहे, लेकिन रवीश कुमार जी के इस्तीफा देने के बाद से ही एक तरह से ये जो दौर है ये शुरू हो गया है कि इस्तीफे दिए जाएंगे और इस्तीफे दिए जाएंगे तो नया स्टाफ आएगा और वो नया स्टाफ NDTV को किस रूप में बदलेगा, ये भली भांति इस बात का आकलन किया जा सकता है, इस बात की संभावनाएं जताई जा सकती है। देखिए दोस्तों, तकरीबन एक महीना हो गया टेक ओवर को। अडानी ग्रुप ने तकरीबन एक महीने पहले पूरे NDTV ग्रुप का टेक ओवर किया था और उसके होने के बाद चैनल के ग्रुप प्रेसिडेंट सुपर्णा सिंह ने तो देखिए अभी इस्तीफा दिया ही है, इनके अलावा दो और लोगों ने इस्तीफा दिया है और वो कौन से पद पर विराजमान थे, वो दो लोग कौन हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, सुपर्णा सिंह के अलावा NDTV ग्रुप के चीफ स्ट्रेटेजी ऑफिसर हैं अरिजीत चटर्जी, उन्होंने इस्तीफा दिया है। साथ ही chief technology technology product officer हैं कंवलजीत सिंह बेदी, उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। तो तीन लोग इस्तीफा दे चुके हैं, उनसे पहले तीन लोग और इस्तीफा दे चुके हैं। वो तीन लोग कौन? NDTV के स्तंभ कहे जाने वाले, NDTV के आधार कहे जाने वाले तीन लोग, जिनमें वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार जी भी मौजूद हैं। रवीश कुमार जी का नाम भी उसमें शामिल है दोस्तों। अभी इस वक्त अगर रवीश कुमार जी वहां से निकल गए हैं, NDTV से निकल गए हैं, तो NDTV सुर्खियों में ही इसलिए आया क्योंकि रवीश कुमार जी ने इस्तीफा दिया, प्रणय रॉय ने इस्तीफा दिया, राधिका रॉय ने इस्तीफा दिया। उनके समय का जो पूरा स्टाफ है दोस्तों, एक एक करके वो भी NDTV को अलविदा कह रहा है। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि जब कोई बड़ा उद्योगपति, इस देश का वो उद्योगपति जिसको सीधे तौर पर आरोप लगता है जिन पर कि उनका उनके उनका जो साथ है, उनको जो साथ मिलता आया है या उनके ऊपर जिनका हाथ है, वो इस देश की सत्ता में विराजमान है, ऐसा शख्स, ऐसा उद्योगपति अगर किसी बड़े चैनल, उस चैनल को टेक ओवर करता है जो कि काफ़ी समय से निष्पक्ष पत्रकारिता के लिए जाना जा रहा था, काफ़ी समय से उसके पत्रकार तमाम आ, सरकार से बेखौफ होकर, बेझिझक, निडर होकर सवाल पूछने के लिए जाने जा रहे थे, अगर उस चैनल का अधिग्रहण करने के लिए एक उद्योगपति आगे आता है तो उसी से समझा जा सकता है कि एक चैनल जो कि कहीं ना कहीं ये इस बात को लेकर सुर्खियों में आया कि ये सत्ता से सवाल पूछने वाला एकमात्र मेन स्ट्रीम मीडिया का चैनल बचा है, उस चैनल पर गाज गिरानी शुरू कर दी गई, उस चैनल पर चाबुक चलाना शुरू कर दिया गया। एक एक करके एक के बाद एक दिन जो है शेयर खरीदने में जा रहा था और आखिरकार हुआ ये कि अडानी ग्रुप ने लगभग लगभग जो शेयर है वो NDTV ग्रुप के खरीद लिया और कितनी सदस्यता हासिल की ये आपको बता देते हैं। तीनों के इस्तीफे के बाद दोस्तों NDTV नेटवर्क के डायरेक्टर हैं संजय पुगालिया, पहले उन्होंने क्या लिखा वो आपको बता देते हैं। उसके बाद अधिग्रहण के बाद अडानी ग्रुप के पास कितनी हिस्सेदारी गई है ये भी मैं आपको बताऊंगी। डायरेक्टर संजय पुगा, पुगालिया संजय पुगालिया ने लिखा कि सुपर्णा सिंह, अरिजीत चटर्जी और कंवलजीत सिंह बेदी ने अपना इस्तीफा सौंप दिया है और उन्होंने NDTV से आगे बढ़ने का फैसला किया है। वो समूह के लिए ताकतवर स्तंभ की तरह रहे हैं, हम उन्हें भविष्य के लिए शुभकामनाएं देना चाहते हैं, ऐसा उन्होंने लिखा है। अब NDTV के संस्थापक प्रणय रॉय, राधिका रॉय तो पहले ही अपने अपना इस्तीफा दे चुके थे, लेकिन इस्तीफा देने से पहले अपने बत्तीस दशमलव प्रतिशत हिस्सेदारी जो है दोस्तों, उसका सत्ताईस दशमलव छब्बीस प्रतिशत उन्होंने अडानी समूह के को बेच दिया था, बेचा था या उनके ऊपर दबाव बनाया गया था, इसकी पुष्टि अभी तक भी नहीं हो पाती है क्योंकि उन्होंने इसकी पुष्टि नहीं करनी चाहिए। लेकिन जिस तरह से उन्होंने शेयर बेचकर और फिर NDTV ग्रुप से दोस्तों इस्तीफा दिया, कहीं ना कहीं उससे समझ में आने लगा, उससे पता चलने लगा कि इस्तीफा क्यों दिया गया है और आखिरकार NDTV जो है वो खाली क्यों हो रहा है, लगातार इस्तीफों का दौर जारी क्यों है। देखिए, अडानी समूह को वो बेच दिया गया था। इसके अलावा आर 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 पी आर ने अडानी की कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत शेयर जो है ट्रांसफर किए थे और इस तरह से NDTV में उनतीस दशमलव आठ प्रतिशत हिस्सेदारी उनको मिल गई थी, जिसके बाद ही ये जो इस्तीफों का दौर है ये जारी है दोस्तों। और अभी भी इस्तीफा जो है वो लगातार जारी है। क्यों लगातार जारी है इस बात को समझा जा सकता है। और देखिए, NDTV से रवीश कुमार जी ने इस्तीफा दिया। रवीश कुमार जी ने जब इस्तीफा दिया तभी से NDTV जो है लगातार, जैसे मैंने कहा कि चर्चा का विषय बना हुआ है, लगातार खबरों में बना हुआ है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि जब से अधिग्रहण हुआ है दोस्तों तभी से एक प्रोसीजर होता है हर चैनल का कि शुरू से लेकर अभी तक जो चलता आ रहा है क्या वही आगे तक चलने दिया जाएगा? क्या वो निष्पक्ष पत्रकारिता जो कि कुछ समय पहले तक रवीश कुमार जी के रहते हो रही थी या प्रणय रॉय और राधिका रॉय जी के रहते हो रही थी, क्या वो निष्पक्ष पत्रकारिता आगे तक भी हो पाएगी? क्या उसको आगे तक भी इसी तरीके से चलने दिया जाएगा जिस तरह से पहले चलने दिया जा रहा था? तो उसका सवाल तो, उसका जवाब तो साफ तौर पर ना है, क्योंकि देखिए NDTV के मुख्य चेहरे के रूप में रवीश कुमार जी को जाना जाता था और उनका, उन्होंने जो इंटरव्यूज दिए हैं उन तमाम इंटरव्यूज में वो कहीं ना कहीं ये बात बोलते हुए भी नजर आए कि अगर हम किसी खबर को लेकर, किसी प्रोग्राम को लेकर, किसी मामले को लेकर खबर बनाना चाहते थे, प्रोग्राम बनाना चाहते थे, तो हमें कोई भी रोकता नहीं था, कोई भी हमसे ये पूछता नहीं था, क्योंकि वहाँ काम करने की आज़ादी थी, वहाँ लोगों के ऊपर चाबुक नहीं चलाया जाता था, वहाँ लोगों के ऊपर, वहाँ पत्रकारों के ऊपर की लगाम नहीं खींची जाती थी कि आपको ये खबर नहीं करनी है, आपको यही खबर करनी है, क्योंकि इस खबर से टीआरपी आएगी या फिर इस खबर से आपकी जो आ, कहीं ना कहीं चाटुकारिता है वो नजर आए सरकार के प्रति। तो ऐसी खबर को करना आ, और ना करना, इसका सीधा सीधे तौर पर अधिकार जो था दोस्तों वहां के पत्रकारों के पास था। लेकिन अब वो अधिकार रह पाएगा कि नहीं, अब जिस तरह से NDTV पहले था उस तरीके से रह पाएगा कि नहीं, ये सवाल फिलहाल बरकरार है और इस सवाल का जवाब धीरे-धीरे सामने आ रहा है जब लोग जो हैं इस्तीफा दे रहे हैं दोस्तों NDTV से। अब ऐसे में देखना ये होगा कि अभी तो दो तीन लोगों ने ही इस्तीफा दिया है, इससे पहले तीन लोग और इस्तीफे दे चुके हैं, अब आगे जाकर और कितने महत्वपूर्ण लोग, महत्वपूर्ण पदों पर विराजमान लोग इस्तीफा देते हैं, ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।